अगर आपको गूगल AdSense के अंदर वेबसाइट ऐड करते समय इस तरीके से लिखा आता है to add this site you need to go to the host platform of this site, ठीक है, ये वाली एरर लिखी आ जाती है। या फिर जब आप किसी अदर वेबसाइट को ऐड करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे एक और एरर लिखा आता है। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं U R L must be valid top level domain, ठीक है। टॉप लेवल डोमेन क्या होता है तो वो भी जानकारी इस वीडियो में आपको दूंगा, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें। दो तीन एरर यहाँ पे आते हैं अलग अलग तरीके से, सारे यहाँ पे शो हो रहे। तो क्या करना है और कैसे इसे ठीक करना है। सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए ये वाली अगर आपको प्रॉब्लम आती है टॉप लेवल डोमेन यहाँ पे बताया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिए आपकी जो वेबसाइट है वो यहाँ पे आपको सही तरीके से ऐड अगर नहीं होती है, मतलब अगर आप यूआरएल वगैरह सही तरीके से नहीं डाल पाते तो ये प्रॉब्लम आएगी। तो आपको क्या करना होता है कि अपनी वेबसाइट पर जाना है और वहाँ से अपनी वेबसाइट को ऊपर किसी एक पेज को ओपन कर लेना है, व्यू पेज करके किसी भी एक आर्टिकल वगैरह को, और उसके होम पेज पर आकर जो है उसका होम पेज का यूआरएल कॉपी पेस्ट यहाँ पे करना है, ठीक है। डायरेक्टली कॉपी पेस्ट अगर आप यहाँ पे करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा ताकि आपका जो है वेबसाइट यहाँ पे ऐड हो सके। दूसरा कभी कभी क्या होता है कि हम यहाँ पे अगर मान लीजिए आपकी ब्लॉगर की साइट है तो ब्लॉगर की साइट यहाँ पे ऐड नहीं होगी, ठीक है। ब्लॉगर अगर आपने ब्लॉगर पर अपना डोमेन रजिस्टर कर रखा है, मतलब ब्लॉगर यूज़ करते हैं आप, ठीक है, ब्लॉगर डॉट कॉम करके आपकी वेबसाइट है, तो उस केस में आपको यहाँ से जो है अपनी वेबसाइट ऐड नहीं करनी है। आपको सीधे से ब्लॉगर डॉट कॉम पर चले जाना है, अपने वेबसाइट पर चले जाना है और वहाँ से आपको AdSense के लिए अप्लाई करना होता है, क्योंकि वहाँ पे डायरेक्टली अलग तरीके से ऑप्शन दिया गया है तो वहाँ से ही आप कर सकते हैं, यहाँ पे वो ऐड नहीं होगा। और बाकी आप जो भी वेबसाइट ऐड कर रहे हैं वो देखिए सही तरीके से आपने मतलब डाली, मतलब सही तरीके से आप उसका आ, सब कुछ डोमेन वगैरह यहाँ पे फिल कर रहे हैं। कभी H T T P S हो या फिर कभी कभी एच टी टी होता है, यस नहीं लगा हुआ है होता है, तो वो सारी चीज़ें देखिए कॉपी पेस्ट करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और लास्ट में अगर आप कॉपी पेस्ट करते हैं तो लास्ट में कभी कभी ऑटोमेटिकली स्पेस आ जाता है तो वो भी प्रॉब्लम देता है, तो वो भी आपको जो है स्पेस हटा देना है। यहाँ पे आप सारी जानकारी समझ में आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा।